मैंने एक साल पहले भी ऐसा ही एक वीडियो बनाया था, ये उसका अपडेटेड वर्जन है। मैं आपको डिमेंशिया के संकेतों की जानकारी देना चाहता हूं जो बेहद महत्वपूर्ण हैं। इसका पहला संकेत या लक्षण पैदा होने में 10 साल लग सकते हैं और उससे पहले आपकी ज्ञान प्रणाली में कोई बदलाव दिखाई नहीं देता। मैं आपसे कहना चाहता हूं कि अगर आप इन लक्षणों का सामना कर रहे हैं जिनकी मैं जानकारी देने वाला हूं, इसका मतलब ये नहीं है कि आपको डिमेंशिया हो गया है। इसका कारण आपकी नींद, आपका मानसिक तनाव, आपका भोजन इसका कारण हो सकता है। हो सकता है कि बीती रात आपने थोड़ी वाइन पी ली होगी, कारण कुछ भी हो सकता है। मैं यहाँ भी कहना चाहता हूँ और मैंने दूसरे वीडियोस में भी कहा है कि आपको दूसरे लोगों को उनके हाल पर छोड़ देना चाहिए। डिमेंशिया का पता लगाने के लिए उनकी जांच ना करें, जैसा कि आप अपने दोस्तों, परिवार के सदस्यों या अपने पार्टनर के साथ करते हैं। प्रैक्टिस के दौरान मैंने देखा है कि पति या पत्नी एक दूसरे को सही करने की कोशिश करते रहते हैं। वे एक दूसरे को कहते हैं कि आपसे गलती हो गई, तुम चीजें भूल रहे हो। आपको ऐसा करने से बचना चाहिए क्योंकि इससे किसी की जिंदगी खराब हो सकती है, चीजें पहले से ज्यादा खराब हो सकती हैं। इसलिए अगर आपका पार्टनर कोई गलती करता है तो उसे ठीक करने की कोशिश ना करें, बात का बतंगड़ ना बनाएं। मैंने बहुत सारे मामलों में ऐसा देखा है, ये कोई अच्छी बात नहीं है। डिमेंशिया क्या है? ये हमारा नॉर्मल ब्रेन है। समय बीतने के साथ लोगों के दिमाग में एक पैथोलॉजिकल स्थिति पैदा हो सकती है, जहां दिमाग को क्षति पहुंच सकती है और उसके कारण डिमेंशिया के लक्षण दिखाई दे सकते हैं। डिमेंशिया में दिमाग के कुछ हिस्से सिकुड़ने लगते हैं, कुछ हिस्सों में इन्फ्लेमेशन भी पैदा हो जाती है। दिलचस्प बात यह है कि इस प्रक्रिया में कई सालों का समय लग जाता है और एक ऐसा संकेत या लक्षण है जो किसी भी दिमागी बदलाव की तुलना में 10 साल से पहले दिखना शुरू हो सकता है और मैं इसके बारे में बताना चाहता हूं। वास्तव में दिमागी कार्यप्रणाली के बदलाव से पहले हमें इसके दो लक्षण या संकेत दिखाई देते हैं। सबसे पहला एक सेंसरी बदलाव है और इसमें मुख्य रूप से हमें सूंघने की काबिलियत में बदलाव दिखाई देने लगता है क्योंकि आपके साइनस की नसें सीधे आपके दिमाग के पिछले हिस्से में पहुंचती हैं। ये नसें आपके सेंट्रल नर्वस सिस्टम तक पहुंचती हैं। यहाँ हमें कोई भी ब्लड ब्रेन बैरियर दिखाई नहीं देता और इसलिए ये एक ऐसी जगह बन जाती है जो आसानी से क्षतिग्रस्त हो सकती है। दिमाग का एक दूसरा भाग भी है जो ब्लड ब्रेन बैरियर से बाहर निकलता है, जिसे रेटिना कहते हैं। रेटिना आपकी खोपड़ी के बाहर के भाग में स्थित होती है। ये आंख के पीछे की लेयर होती है और कई चीजों के संपर्क में आती है, लेकिन जितनी भी सेंसरी प्रॉब्लम्स हैं उनमें सूंघने में आने वाली परेशानी सबसे ऊपर है। सुगंध की दिलचस्प बात यह है कि कभी-कभार आपको पता ही नहीं चलता कि आप कुछ सूंघ नहीं पा रहे हैं। आपको कोई फर्क नहीं पड़ता और कभी-कभार लोग इसके आदी हो जाते हैं क्योंकि यह किसी चीज का अभाव होता है। यहाँ आपको किसी दर्द का सामना नहीं करना पड़ता, आपको केवल किसी चीज की सुगंध नहीं आती। आप अपनी दिनचर्या में व्यस्त हो जाते हैं और आपको इसकी कोई जानकारी नहीं होती, लेकिन कुछ बेहद दिलचस्प रिसर्च उपलब्ध हैं जो किसी भी ज्ञान संबंधी प्रॉब्लम से बहुत पहले सूंघने की काबिलियत में कमी को पहले संकेत के रूप में देखती है। मैंने बताया था कि ज्ञान प्रणाली में बदलाव से पहले हमें दो संकेत दिखाई देते हैं।
वैसे संकेत तीन हैं, मैं दृष्टि की बात कर चुका हूं, लेकिन तीसरा संकेत है आपकी नींद और मैं नींद की समस्याओं की बात कर रहा हूं। अगर आपको सोने में परेशानी आती है तो उसके सैकड़ों अलग अलग कारण हो सकते हैं, लेकिन हमें नींद की समस्याओं, अनिद्रा और डिमेंशिया के पीछे बड़ा कनेक्शन दिखाई देता है। चौथा संकेत है घबराहट। इस स्थिति में मानसिक तनाव को झेलने की आपकी काबिलियत कम हो जाती है। इस स्थिति में आप जल्दी घबरा जाते हैं, गुस्सा भी जल्दी आता है, आप अपने दिमाग को शांत नहीं रख पाते, लेकिन कई लोगों को ये समस्या रहती है और डिमेंशिया से शायद इसका कनेक्शन ना हो, लेकिन इसे हम निश्चित रूप से डिमेंशिया के शुरुआती संकेतों की सूची में शामिल कर सकते हैं। अब बेचैनी की बात करते हैं। जब दिमाग क्षतिग्रस्त होना शुरू होता है तब उस स्थिति में आपको बहुत ज्यादा बेचैनी होने लगती है, आप एक जगह पर नहीं बैठ सकते। अगला संकेत है गुस्सा। लोग आपसे गुस्सा हो सकते हैं, गुस्से से बात कर सकते हैं, ये सब भी मानसिक तनाव झेलने की काबिलियत की कमी को दर्शाता है। घबराहट और गुस्से में यही अंतर है कि गुस्से में आपकी आवाज ऊंची हो जाती है। इसके बाद मेमोरी प्रॉब्लम्स की बात करते हैं। इस स्थिति में आप शब्द भूल जाते हैं, आपको नाम याद नहीं आते, कुछ सीखने में परेशानी आती है, सीखने की काबिलियत कम होने लगती है। डॉक्टर किसी इंसान का क्लॉक टेस्ट भी कर सकते हैं। इस स्थिति में कोई इंसान घड़ी देखकर समय का पता नहीं लगा पाता और रिसर्च करने वाले बताते हैं कि किसी इंसान को कागज पर घड़ी बनाने को कहा जाना चाहिए और उसे नौ बजे या तीन बजे ड्रॉ करने के लिए कहना चाहिए और देखना चाहिए कि क्या वो इंसान ऐसा कर पाता है। ये भी हो सकता है कि कोई इंसान शब्दों को मिक्स कर रहा है। अगर आप उनसे कोई सवाल पूछते हैं तो हो सकता है कि वे आपको जवाब देने में काफी समय लगाएं। इसके कई दूसरे पहलू भी हो सकते हैं। हो सकता है कि उन्हें स्पेशियल रिकग्निशन की प्रॉब्लम हो, जहां आपको पता नहीं चलता कि आपने अपनी कार कहां खड़ी की है, या आपकी चाबी कहां है, या आप जीपीएस के बिना अपने घर तक नहीं पहुंच पाते। आपको ध्यान लगाने या कंसंट्रेट करने में प्रॉब्लम आती है। अगला संकेत है भावना में कमी या मनोविकार। ये चीजें डिप्रेशन का रूप ले सकती हैं या इनसे एंजाइटी भी बढ़ सकती है, लेकिन इन लोगों में भावना का स्तर बहुत ज्यादा ऊपर नहीं जा पाता, ये स्तर नीचे गिरता जाता है, लोगों पर उदासीनता हावी होने लगती है, लोग किसी चीज की ओर बेवजह देखते रहते हैं। अगला संकेत बेहद दिलचस्प है, जिसे हम संयम की कमी कहते हैं। इस स्थिति में ब्लैडर या बाउल का कंट्रोल खत्म होने लगता है। ये बात बड़ी दिलचस्प है, लेकिन ये बात हमें तब समझ आती है जब हम ये समझ जाते हैं कि दिमाग इन दोनों कामों को कंट्रोल करता है और समस्या तब खड़ी होती है जब दिमाग का टिश्यू खराब होने लगता है। आखिरी संकेत कब्ज है। हम जानते हैं कि कब्ज की समस्या नर्वस सिस्टम से जुड़ी हुई है, लेकिन ये समस्या आंतों से भी जुड़ी हुई है। आपको ये समझना होगा कि आंतें और दिमाग एक दूसरे को सीधे तौर पर प्रभावित करते हैं। इन दोनों में घना संबंध है।
मैं अगले भाग में इन संकेतों के कारणों की बात करना चाहता हूं। इससे पहले मैं ये बताऊं कि आपको इसके लिए क्या करना चाहिए, आपको मालूम होना चाहिए कि दिमाग में क्रोनिक इन्फ्लेमेशन की समस्या रहती है। ये समस्या उन चीज़ों से पैदा हो सकती है जिन्हें आप खाते हैं। ये समस्या आपके दिमाग पर लगी चोट के कारण पैदा हो सकती है और आपका ब्लड ब्रेन बैरियर भी खत्म होने लगता है और इसमें लीकेज होना शुरू हो जाती है। जरा सोचिए कि ऐसा ही कुछ आपकी आर्टरीज में होता है, आपकी आंतों में भी यही होता है, जहां आपकी आंतों में रिसाव होने लगता है, आपके दिमाग में भी रिसाव हो सकता है और आपको प्रॉब्लम्स होने लगती हैं। इन्फ्लेमेशन का कारण क्या हो सकता है? ब्लड ब्रेन बैरियर को खत्म करने वाली चीजें इन्फ्लेमेशन पैदा करती हैं। अगर हम लोगों द्वारा खाए जाने वाले फूड्स को देखें तो हमें पता चलता है कि लोग बहुत ज्यादा रिफाइंड शुगर, रिफाइंड स्टार्च और रिफाइंड तेल खाते हैं। इस पर बहुत सारे आंकड़े उपलब्ध हैं जो दिखाते हैं कि सीड ऑयल को कई बार गर्म किया जाता है, इन्हें पाँच से छह बार गर्म करते हैं और फिर उन्हें किसी फास्ट फूड रेस्टोरेंट में इस्तेमाल किया जाता है। खाना बनाने के लिए इन्हें पाँच से दस या बीस बार गर्म किया जाता है और आपको वो फूड खाने को मिलता है जिसे उस तेल में फ्राई किया जाता है। ये तेल शरीर में पहुंचता है और शरीर में बहुत ज्यादा इन्फ्लेमेशन पैदा करने लगता है। इन तेलों को सैलड ड्रेसिंग में डाला जाता है, ये मसालों में डाला जाता है। ग्रोसरी स्टोर में मिलने वाले लगभग 80 परसेंट फूड्स में ये मौजूद रहता है। लेकिन कहने का मतलब ये है कि हमारे पास जितने भी फूड्स हैं उनमें से जंक फूड्स या अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड्स के कारण शरीर में सबसे ज्यादा इन्फ्लेमेशन पैदा होती है। स्मोकिंग करने और शराब पीने से भी इन्फ्लेमेशन होती है, लेकिन इन्फ्लेमेशन का सबसे बड़ा कारण अल्ट्रा प्रोसेस्ड फूड है। इनके कारण आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस हो सकता है और अक्सर हमें देखने को मिलता है कि अल्झाइमर और डिमेंशिया का एक आम कारण इंसुलिन रेजिस्टेंस ही होता है, जिसके कारण न्यूरॉन्स और नर्व सेल्स में ईंधन की कमी हो जाती है, क्योंकि इंसुलिन रेजिस्टेंस के कारण दिमाग के सेल्स को ईंधन मिलना मुश्किल हो जाता है और इसीलिए जब आप कम कार्ब वाली डाइट शुरू करते हैं तो आपको कीटोन्स मिलना शुरू हो जाते हैं। ये कीटोन्स नर्व सेल्स को पहुंची क्षति को बाईपास करके न्यूरॉन्स को ईंधन पहुंचाने लगते हैं। इसीलिए अल्झाइमर को टाइप थ्री डायबिटीज भी कहा जाता है। कुछ दूसरी चीजें भी हैं जिनके कारण इन्फ्लेमेशन पैदा हो सकती है। इसका कारण हैवी मेटल्स या इन्फेक्शन हो सकता है या हाई ब्लड प्रेशर के कारण भी ऐसा हो सकता है, जिसके कारण पूरे दिमाग में बहुत ज्यादा प्रेशर बनने लगता है। हमारे शरीर में एक खास जीन की कमजोरी भी हो सकती है, जिसकी मैं बात करना चाहता हूं, क्योंकि इसके बारे में आपको तब तक पता नहीं चलेगा जब तक कि आप जेनेटिक टेस्टिंग नहीं करवा लेते। और मैं जिस प्रकार के जेनेटिक्स की बात कर रहा हूं, मैं आपको उससे अवगत करवाना चाहता हूं, उसे पॉलीमॉर्फिज्म कहते हैं। इस स्थिति में एक खास जीन में बदलाव आने लगता है, ये जीन विकृत होने लगता है और इस जीन को एपोई फोर जीन कहते हैं। अधिकांश लोगों के शरीर में एपोई थ्री जीन मौजूद रहता है, लेकिन इसकी दो कॉपी होती हैं और अगर आपके शरीर में एपोई फोर नाम की कॉपी होती है तो उसके कारण आप में डिमेंशिया होने का खतरा तीस परसेंट तक बढ़ जाता है।
लेकिन अगर आपके शरीर में इसकी दोनों कॉपियां हैं तो डिमेंशिया होने का खतरा 50 से 90 परसेंट तक बढ़ जाता है। ये इतना महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि इस जेनेटिक बदलाव के कारण आपका शरीर कमजोर पड़ने लगता है या शरीर किसी आक्रमण का सामना नहीं कर पाता, और ऐसा इसीलिए होता है यदि आपका वातावरण और आपकी जीवनशैली बहुत बढ़िया नहीं है। लेकिन अगर आप में ये जेनेटिक कमजोरियां हैं, इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आपको कोई प्रॉब्लम हो ही जाएगी, क्योंकि ये जीन्स वास्तव में आपकी जीवनशैली और वातावरण के कारण एक्टिवेट होते हैं। इसलिए आप इन जीन्स को कंट्रोल कर सकते हैं। जीन्स की कमजोरी का पता लगाने के लिए आपको ये जेनेटिक टेस्ट करवाना चाहिए, क्योंकि ऐसा करके किसी इंसान को ड्रिंकिंग और स्मोकिंग बंद करने, स्वस्थ भोजन खाने और कसरत शुरू करने की प्रेरणा मिल जाएगी। अगर आप अपनी जीवन शैली में ये बदलाव नहीं करेंगे तो ऐसा संभव है कि आगे चलकर आपको डिमेंशिया जैसी बड़ी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ जाएगा। सवाल ये उठता है कि आप इसका क्या कर सकते हैं। जाहिर सी बात है कि आपको बुरी चीजें हटानी चाहिए और अच्छी चीजें जोड़नी चाहिए। कुछ बड़े बदलाव हासिल करने के लिए आप कुछ बेहद प्रभावशाली काम कर सकते हैं और सबसे बड़ा काम है कसरत। ऐसा इसलिए है क्योंकि कसरत करने से आपके दिमाग तक बहुत ज्यादा खून पहुंचने लगेगा और इससे आपके माइटोकॉन्ड्रिया का विकास होगा। आपके दिमाग में माइटोकॉन्ड्रिया रीजनरेट हो पाएगा। अगर आप नियमित रूप से रोजाना कसरत करेंगे तो आप में अल्झाइमर होने का खतरा बड़े पैमाने पर कम हो जाएगा। मैं आपको बताना चाहता हूं कि किसी दूसरे काम की तुलना में कसरत सबसे ज्यादा फायदेमंद है। अगर आपकी नींद खराब है और आपको मानसिक तनाव है, लेकिन अगर आप नियमित रूप से कसरत करते हैं तो ये आपके दिमाग के लिए बेहद सुरक्षात्मक साबित होगा। इसलिए नींद भी बेहद महत्वपूर्ण है, लेकिन ये कसरत से ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। लेकिन फिर भी ये महत्वपूर्ण है क्योंकि कसरत से आपका तनाव दूर होने लगेगा। शुगर की तुलना में दिमाग कीटोन्स पर ज्यादा अच्छी तरह काम करेगा, इसीलिए हमें कम कार्ब वाली डाइट शुरू करनी चाहिए, लेकिन आपको स्वस्थ डाइट लेनी चाहिए और अच्छी चीजें खानी चाहिए। मैं उसका लिंक नीचे डाल दूंगा। दिमाग का सबसे पसंदीदा ईंधन कीटोन है। दिमाग के लिए इंटरमिटेंट फास्टिंग और लंबे समय की फास्टिंग बेहद महत्वपूर्ण है। जब आप फास्टिंग करते हैं, उससे दिमाग चमत्कारी रूप से विकसित होने लगता है। उससे ब्रेन डिराइव्ड न्यूरोट्रॉपिक फैक्टर को बढ़ाने में मदद मिलती है। इससे दिमाग के नए सेल्स विकसित करने में मदद मिलती है। लिस्ट पर अगली चीज बेहद महत्वपूर्ण है और वो है बहुत ज्यादा मात्रा में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स लेना। हमें ओमेगा सिक्स फैटी एसिड्स से छुटकारा पाना होगा। इससे पूरी तरह से दूर रहें, ये इन्फ्लेमेशन पैदा करता है। आपको ये भी समझना होगा कि ये ओमेगा थ्री से मुकाबला करता है और हमें केवल ओमेगा थ्री की जरूरत होती है। ये आपको फिश ऑयल से मिल जाएगा। वैसे मैं कॉड लिवर ऑयल लेने की सलाह देता हूं क्योंकि उसमें विटामिन डी और विटामिन ए भी होता है, जबकि फिश ऑयल में ये दोनों चीजें नहीं होती। अच्छी खासी मात्रा में ओमेगा थ्री लेना दिमाग के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। बी विटामिन्स भी बेहद महत्वपूर्ण हैं। विटामिन बी वन बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, जिससे दिमाग को पहुंचने वाली क्षति की रोकथाम की जा सकती है। ये कई दूसरी चीजों के लिए भी जरूरी है। आपको पूरा बी कॉम्प्लेक्स लेना चाहिए। आपको विटामिन बी नाइन का नेचुरल फॉर्म लेना चाहिए जिसे फोलेट कहते हैं। आपको विटामिन बी ट्वेल्व का नेचुरल फॉर्म लेना चाहिए जिसे मिथाइल कोबालमिन कहते हैं। आपको सिंथेटिक विटामिन बी ट्वेल्व लेने से बचना चाहिए। दिमाग के लिए विटामिन डी भी बेहद महत्वपूर्ण है। दिमाग में विटामिन डी के बहुत सारे रिसेप्टर्स मौजूद रहते हैं और विटामिन डी सबसे महत्वपूर्ण सूजन रोधियों में से एक है। आप कई दूसरे उपचार भी आजमा सकते हैं। आप सोना ट्रीटमेंट भी ले सकते हैं। एक स्टडी में पता चला कि अगर आप हर हफ्ते चार से सात बार सोना ट्रीटमेंट लेते हैं तो आप डिमेंशिया का खतरा साठ परसेंट तक कम कर सकते हैं।
रेस्वेराट्रॉल और एक दूसरा सप्लीमेंट एनएडी आपके दिमाग के लिए बहुत बढ़िया साबित हो सकता है। दिमाग की मदद के लिए प्रोबायोटिक लेना भी बेहद फायदेमंद रहेगा। आप माने या ना माने, लेकिन दिमाग को रीजनरेट करने के लिए कोल्ड थेरेपी बेहद फायदेमंद साबित हो सकती है। आप सोच रहे होंगे कि ठंड की वजह से दिमाग को नुकसान पहुंच सकता है, लेकिन जरा सोचिए कि अगर हम इतिहास की बात करें तो कितनी बार ऐसा हुआ है जब मानव जाति बहुत ज्यादा ठंड का सामना करते हुए भी जीवित बच पाई है। हमारे शरीर में उस समय पर बहुत सारे जीन्स सक्रिय हो जाते हैं जब हमारा शरीर ठंड का अनुभव करता है, जिसके कारण हम जीवित रह पाते हैं। खासकर हमारे दिमाग में ये सब चलता रहता है। अगर हम गहराई से सोचेंगे तो दिमाग की रक्षा करने और उसे सुरक्षित रखने के लिए हमारा शरीर कड़ी मेहनत करता रहता है, क्योंकि जीवित रहने के लिए ये काम बहुत जरूरी होते हैं। कोल्ड थेरेपी के बहुत बड़े फायदे हैं और शुरुआत में भले ही आपको ठंड से परेशानी होगी, आपको ठंड का एहसास तकलीफ देगा, लेकिन दिमाग को अच्छी तरह विकसित करने के लिए ये एक सबसे बढ़िया काम है। ऐसा करके आपके शरीर में तुरंत ऊर्जा का संचार होने लगता है। ये काम तुरंत हो जाता है। मुझे मालूम नहीं था कि कोल्ड थेरेपी के इतने फायदे हैं। अभी सर्दियों का मौसम चल रहा है और मैं बर्फीले पानी में बैठ जाता हूँ। मुझे मालूम है कि ये पागलपन है, मुझे कभी नहीं लगा था कि मैं ये काम कर पाऊंगा, लेकिन क्योंकि ऐसा करके मुझे बहुत अच्छा महसूस होता है, इसलिए मैं ये काम करता हूँ। अगर आपने मेरा वो वीडियो नहीं देखा है जिसे लाखों व्यूज मिले हैं तो आपको उसे जरूर देखना चाहिए। मैं उसे यहाँ डाल रहा हूँ। चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।